हेलो एवरीवन, आज हमें समझना है कि Proenzymes क्या होते हैं, zymogens क्या होते हैं और Isoenzymes या isozymes क्या होते हैं। तो Proenzymes क्या होते हैं? इनएक्टिव प्रीकर्सर, ठीक है, inactive precursor of an enzyme. जैसा कि उसका नाम ही बता रहा है, प्रो एंजाइम यानी एंजाइम से जस्ट पहले वाला, ठीक है। तो एंजाइम्स के इनएक्टिव प्रिकर्सर। कभी-कभी कुछ सेल्स जो है एंजाइम्स को इनएक्टिव फॉर्म्स में निकालते हैं, उन्हीं, you can say उन्हीं सब्सटेंसेस को हम Proenzymes कहते हैं, जो कि, अ, जिनमें कि एंजाइम वो होते तो एंजाइम है लेकिन वो एंजाइमेटिक एक्टिविटी नहीं दिखा पाते हैं क्योंकि वो इनएक्टिव फॉर्म में निकलते हैं, ठीक है। zymogens क्या होता है? zymogens होते हैं, zymogens एक टाइप का प्रो एंजाइम ही है, zymogens एक टाइप का प्रो एंजाइम ही है। और अगर मैं बात करूं तो बस मुझे एन-, अ, ये जो एंजाइम है उस, उसमें सिर्फ एक और दूसरे वर्ड को ऐड कर देना है। These are the inactive precursor, ये भी इनएक्टिव प्रिकर्सर होते हैं ऑफ प्रोटियोलाइटिक एंजाइम, जो प्रोटीन को तोड़ने में हेल्प करते हैं, है ना, जो प्रोटीन के ऊपर एक्ट करते हैं। एंजाइम तो लिपिड के ऊपर भी एक्ट कर सकता है, कार्बोहाइड्रेट के ऊपर भी एक्ट कर सकता है, स्टार्च हो गया, प्रोटीन हो गया, किसी भी चीज़ के ऊपर एक्ट कर सकता है। तो उन सबको ऐसे एंजाइम्स जो इनएक्टिव, ऐसे, अ, इनएक्टिव फॉर्म में निकल रहे हैं उनको हम बोल रहे हैं प्रो एंजाइम। लेकिन स्पेसिफिकली जो प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है, जो प्रोटीन के लाइसिस करते हैं, वो जब इनएक्टिव फॉर्म में निकलते हैं तो उन्हें हम बोलते हैं zymogens. तो zymogen is a type of proenzyme. Okay, example देखिए, पेप्सिनोजन। पेप्सिनोजन स्पेसिफिकली अगर आप बोलो तो zymogens है। क्यों? क्योंकि प्रोटीन के ऊपर ये, अ, जो इसका एक्टिव फॉर्म है पेप्सिन, वो प्रो-, अ, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है, लेकिन इसको आप प्रो एंजाइम भी बोल सकते हो इन अ ब्रॉड वे। तो पेप्सिनोजन, पेप्सिन, ये एक्टिव डिफरेंस क्या है कि ये एक्टिव फॉर्म है एंजाइम की और ये इनएक्टिव फॉर्म है। ओके, एच सी एल के प्रेजेंस में ये एक्टिव फॉर्म में चेंज हो जाता है। दूसरा एग्जाम्पल है ट्रिप्सिनोजन। ट्रिप्सिनोजन इसका जो एक्टिव फॉर्म है वो है ट्रिप्सिन, और ये क्या है, इनएक्टिव फॉर्म है। ट्रिप्सिनोजन क्या होता है, पेनक्रियाज से निकलता है, पेनक्रियाज से निकलता है और इंटेस्टाइनल जूस में जाता है। और वहाँ पर एक दूसरा एंजाइम है एंटेरोकाइनेज, जो कि ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में चेंज करता है, यानी इनएक्टिव फॉर्म को एक्टिव फॉर्म में चेंज करता है। होता निकलता कहाँ से है, पेनक्रियाज से, या डाइजेस्टिव सिस्टम में पड़ा होगा। तो अब isozymes क्या होते हैं, ये दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। Isozymes क्या होते हैं, आ, किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म में, किसी पर्टिकुलर लिविंग बीइंग में कुछ एंजाइम्स जो हैं वो मल्टीपल मॉलिक्यूलर फॉर्म में रह सकते हैं। जैसे कि आपने नाम आइसो एंजाइम, जैसे आपने आइसोमर्स पढ़े होंगे केमिस्ट्री में, उसी चीज़ को यहाँ पर हम कंपेयर कर रहे हैं और उसी चीज़ को बायोलॉजिक, बायोलॉजी में हम नाम दे रहे हैं आइसो एंजाइम। आप ऐसा सोच लीजिए। तो आइसो एंजाइम्स क्या होते हैं, आइसो एंजाइम्स या isozymes क्या होते हैं कि सर्टेन एंजाइम्स, कुछ एंजाइम्स जो हैं exist in multiple molecular form, वो अलग-अलग मॉलिक्यूलर फॉर्म्स में प्रेजेंट होते हैं इन सेम ऑर्गेनिज्म। ठीक है, एक ही ऑर्गेनिज्म में कोई भी एंजाइम अलग-अलग मॉलिक्यूलर फॉर्म में प्रेजेंट होता है तो उनका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर तो सेम होता है। ठीक है, तो जो ऐसे एंजाइम्स होते हैं उनका जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है, सॉरी मैंने क्या बोला, सेम नहीं, सेम नहीं, तो ऐसे जो एंजाइम्स होते हैं यानी, आ, जो ऐसे एंजाइम्स के जो वेरिएंट्स होंगे, ठीक है, ऐसे एंजाइम के जो वेरिएंट्स होंगे उनका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर सेम नहीं रहता, स्लाइटली डिफर करता है, सॉरी स्लाइटली डिफर। तो इनका जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन, लेकिन इनकी जो सबस्ट्रेट, this is important, जो इनकी सबस्ट्रेट एक्टिविटी होती है वो सेम रहती है। ठीक है, यानी ये जो उस एंजाइम के डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूलर फॉर्म्स होंगे वो एक ही सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट करते हैं। अगर वो अगर वो एक ही सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट नहीं करते तो यानी वो अलग-अलग एंजाइम होते, लेकिन क्योंकि वो एक ही सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट कर रहे हैं और उनका बस डिफरेंस ये है कि थोड़ा-थोड़ा मॉलिक्यूलर जो स्ट्रक्चर है उसमें वो डिफर कर रहे हैं, तो इन्हीं वेरिएंट्स को हम आइसो एंजाइम्स बोलते हैं। ठीक है, अब क्या होता है कि जो ये आइसो एंजाइम्स होते हैं, क्योंकि इनका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में थोड़ा-थोड़ा चेंज हो रहता है, इसीलिए क्या होता है कि इनकी ऑप्टिमम एक्टिविटी अलग-अलग होती है, यानी अलग-अलग टेम्परेचर और पीएच पे या अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशन पे ये अलग-अलग ऑप्टिमम एक्टिविटी दिखाते हैं। सपोज कोई एंजाइम ए है, उसके वेरिएंट हो गए A one, A two, A three, A four. ठीक है, तो ए वन हो सकता है कि किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर, प्रेशर या पीएच पे एक्टिविटी दिखाए, ऑप्टिमम एक्टिविटी। ए टू उससे हट के दिखाएगा, ए थ्री भी क्या करेगा, हट के दिखाएगा, यानी किसी दूसरे टेम्परेचर पीएच पर वो अपनी ऑप्टिमम यानी मैक्सिमम एक्टिविटी वो दिखा रहा है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है जिसमें कि उस पर्टिकुलर एंजाइम के ये डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट्स है, वो अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशन पे आ, वो काम कर सकता है, यानी अडेप्ट हो सकता है। क्योंकि अगर एक टाइप का उसका जो एंजाइम है, एक टाइप का जो वेरिएंट है एंजाइम का, वो एक्ट नहीं कर पा रहा है, तो दूसरा जो उसका वेरिएंट है उस एंजाइम का वो एक्ट कर लेगा। तो इस तरीके से उस ऑर्गेनिज्म, वो ऑर्गेनिज्म बेटर अडेप्ट हो सकता है अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशंस पे। अब जैसे कि ह्यूमंस में अगर मैं बात करूं तो लैक्टिक डिहाइड्रोजनेज एंजाइम होता है, और ह्यूमंस में ही इस लैक्टिक डिहाइड्रोजनेज एंजाइम के पाँच आइसो एंजाइम्स पाए जाते हैं। दूसरा कि alpha amylase, alpha amylase of wheat endosperm, wheat endosperm जो होता है उसमें अल्फा अमाइलेज जो एंजाइम है इसके 16 वेरिएंट्स या 16 isozymes पाए जाते हैं। तो ऐसा आइसो एंजाइम्स होने का एक प्लस पॉइंट या एडवांटेज ये है कि जो पर्टिकुलर आपका ऑर्गेनिज्म है वो अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशन पे वो अपने आप को अडेप्ट कर पाएगा, और जिससे कि उसके सर्वाइबिलिटी, उसके सर्वाइव होने के चांसेस क्या हो जाएंगे, बेटर हो जाएंगे। तो यही थे isoenzymes, proenzyme, zymogen and isoenzymes. तो अगर आपको लेक्चर समझ आया होगा तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.